नमस्ते साथियों, मैं सूरज छेत्री आप लोग सभी को Farming India यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। साथियों, इन सोनाली के चूजों का ये पंद्रह नंबर दिन है और ये सुबह का समय है और पंद्रह नंबर दिन तक इन सोनाली के चूज़ों ने दाना कितना खाया है और पंद्रह नंबर दिन में इन चूज़ों का वज़न कितना आता है वो अभी मैं आप लोगों को इस वीडियो में दिखाने वाला हूं और बताने वाला हूं। तो प्लीज़ आप लोग ये वीडियो पूरे लास्ट तक ध्यान से देखना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ। अगर आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसमें जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लीजिए ताकि सबसे पहले आप लोगों को वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। साथियों, मैंने ब्रूडिंग रूम में टोटल 250 सोनाली के चूजे डाले थे और 15 नंबर दिन तक लगभग पाँच चूजे मर गए हैं और अभी मेरे पास 245 सोनाली के चूजे हैं और इन 245 सोनाली के चूजों ने 15 नंबर दिन तक, एक दिन से लेकर 15 नंबर दिन तक लगभग 30 केजी स्टार्टर फीड खाया है। इन चूजों को मैं देसी मुर्गियों के लिए जो स्टार्टर फीड आता है वही खाने के लिए दे रहा हूँ और इन 245 चूज़ों ने अभी तक लगभग 30 केजी फीड खाया है। इन चूज़ों को मैंने अभी तक दो वैक्सीन कर दिया है, छः नंबर दिन में एफ वन वैक्सीन और तेरह नंबर दिन में आईवीडी वैक्सीन। और इसके अलावा इन चूज़ों को मैं समय समय पर विटामिन भी खाने के लिए देता हूँ। और इस तरीके से पालने के बाद पंद्रह नंबर दिन में इन चूज़ों का वज़न कितना होता है वो अभी मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। मैं चार चूज़ों को पकड़ूंगा और चार चूज़ों को वज़न करके आप लोगों को दिखाऊंगा। और यहाँ आप लोग देख सकते हैं मैंने चार चूज़ों को पकड़ लिया है और मैंने इन चूज़ों को प्लास्टिक के अंदर डाल दिया है। अब मैं इन्हें वज़न करके आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। और यहाँ आप लोग देख सकते हैं इन चार सोनाली के चूज़ों का वज़न दिखा रहा है 388 ग्राम। पंद्रह नंबर दिन में चार सोनाली के चूज़ों का वज़न दिखा रहा है 388 ग्राम। अगर चार चूज़ों का वज़न 388 ग्राम होगा तो उसके हिसाब से एवरेज वज़न कितना होगा, 97 ग्राम। मतलब पंद्रह नंबर दिन में एक सोनाली के चूजों का चूजे का वज़न कितना आया है, सतानबे ग्राम। साथियों, पंद्रह नंबर दिन तक इन 245 सोनाली के चूजों ने 30 केजी फीड खाया है तो उसके हिसाब से इन चूजों का वज़न कैसा है आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइए।